हिमाचल की राजधानी शिमला के डीसी ऑफिस में गुरुवार को विजिलेंस विभाग ने रेड की। इस दौरान विजिलेंस ने शिमला वक्फ बोर्ड के मेंबर सादिक मोहम्मद को रिश्वत लेते हुए पकड़ा। ये कुछ लोगों से वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को रिन्यू करने के लिए 1 लाख रुपए रिश्वत ले रहा था। पीड़ित लोगों ने इसकी शिकायत विजिलेंस से की। विजिलेंस की टीम दोपहर बाद डीसी ऑफिस पहुंची और आरोपी को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा। विजिलेंस सूत्रों के अनुसार गिरफ्तार किए गए आरोपी से पूछताछ की जा रही है कि वो किस किस से पैसे ले रहा था, इसकी एक सूची तैयार की जाएगी। वहीं इस संबंध में डीसी शिमला आदित्य नेगी को भी सूचना दी जाएगी। प्रॉपर्टी रिन्यूअल से जुड़े दस्तावेज भी विजिलेंस ने कब्जे में ले लिए हैं। प्रदेश में ओपीएस बहाली के बाद अब पिछली सरकार के दौरान आंदोलन की राह पकड़ चुके दूसरे संगठनों की आस भी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से बढ़ गई है। इसी कड़ी में गुरुवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से मिलने और अपनी समस्याओं का समाधान पाने की आस में करुणामूलक संघ के लोग भी सचिवालय पहुंचे। बड़ी संख्या में अपनी मांगों को लेकर सचिवालय पहुंचे करुणामूलक संघ के लोग उम्मीद जता रहे हैं कि ओपीएस संगठनों की तर्ज पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू उनकी बातों को सुनेंगे और उनकी मांगों को पूरा करेंगे। प्रदेश में 3000 करुणामूलक परिवार हैं जिनके केस पेंडिंग है। पिछली सरकार के दौरान करुणामूलक संघ के लोगों ने लंबे वक्त तक आंदोलन भी किया, मगर कोई संतोषजनक समाधान ना मिला। करुणामूलक संघ पिछले काफी समय से अपनी मांगों को लेकर प्रदेश में आंदोलनरत है। हिमाचल प्रदेश में अडानी ग्रुप व ट्रक ऑपरेटर्स के बीच चले माल ढुलाई भाड़े को लेकर विवाद लगातार गर्माता जा रहा है। एक और जहां प्रदेश की कांग्रेस सरकार द्वारा सब कमेटी बनाकर सीमेंट कंपनी प्रबंधन व ट्रक ऑपरेटर्स के बीच समझौता करवाने के मकसद से एक के बाद एक बैठक आयोजित की जा रही है, तो वहीं माल ढुलाई भाड़े पर कंपनी प्रबंधन व ट्रक ऑपरेटर्स के बीच तालमेल नहीं बन पा रहा। दोनों सीमेंट प्लांट को बंद हुए 35 दिन से ज्यादा हो चले हैं और हजारों ट्रक के पहिए थमे हुए हैं। ऐसे में दोनों प्लांट से जुड़े ट्रक ऑपरेटर्स, चालक, ढाबा संचालक व स्पेयर पार्ट्स की दुकानदारों की माली हालत दिन प्रतिदिन खस्ता होती जा रही है, जिससे नाराज दोनों सीमेंट प्लांट के ट्रक ऑपरेटर्स ने कंपनी प्रबंधन सहित केंद्र व प्रदेश सरकार के खिलाफ आक्रोश महारैली का आयोजन किया। चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे 205 स्थित कोठीपुरा से उपायुक्त कार्यालय बिलासपुर तक पैदल आक्रोश रैली निकालकर अपनी नाराजगी जाहिर की गई। हिमाचल के कुल्लू जिले के निचले क्षेत्रों में मौसम आज साफ बना रहा और धूप खिली रही, लेकिन ऊंचाई वाले क्षेत्रों में रोहतांग पास और अटल टनल के आसपास भारी बर्फबारी हुई। यहां सुबह से लगातार बर्फबारी जारी रही, जिस कारण अटल टनल के रास्ते में सोलंग नाला से आगे 3 इंच तक बर्फ की परत जम गई है। ऐसे में प्रशासन ने सामान्य वाहनों को अटल टनल के रास्ते आगे जाने से रोकने के आदेश दिए हैं। सिर्फ 4x4 4 वाहनों को ही यहां से आगे जाने दिया जा रहा है। उधर मौसम विज्ञान केंद्र शिमला द्वारा जारी ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भारी बर्फबारी होने की चेतावनी को देखते हुए कुल्लू प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है। जिला कुल्लू प्रशासन की ओर से सैलानियों और आम जनता को खराब मौसम को देखते हुए ऊंचाई वाले क्षेत्रों में न जाने की सलाह दी गई है। भारतीय कुश्ती महासंघ WFI के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ देश के महिला पहलवानों ने मोर्चा खोल दिया है। सिंह और कुछ कोच पर ओलंपिक विजेता खिलाड़ियों ने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। दिल्ली के जंतर मंतर पर 200 से ज्यादा खिलाड़ी बुधवार यानी 18 जनवरी से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। गुरुवार को भी उनका प्रदर्शन जारी रहा। कुश्ती संघ के अध्यक्ष पर यौन शोषण के आरोप लगाने वाली महिला पहलवानों को खेल मंत्रालय ने गुरुवार को बातचीत के लिए भी बुलाया। बातचीत के बाद भी धरना जारी है। ओलंपिक और कॉमनवेल्थ जैसी प्रतियोगिताओं में मेडल जीतने वाली साक्षी मलिक और विनेश फोगाट जैसी रेसलर्स ने कहा कि WFI अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह खिलाड़ियों का यौन शोषण करते हैं। फेडरेशन के कोच भी ऐसा सालों से करते आ रहे हैं।